स्वागत है हकीम साहब।
बहुत धन्यवाद आपका।
हकीम साहब, बात करूं अगर मैं जैतून के सिरके को लेके, तो हमने तो कभी नहीं सुना था कि जैतून नाम का भी एक सिरका आता है। जैतून का नाम हमने ज़रूर सुना है, लेकिन अब जैतून का सिरका भी इतना फ़ायदेमंद हो रहा है, जो शुगर के पेशेंट हैं उनको तो ये राहत दे ही रहा है, उनकी शुगर कंट्रोल भी हो रही है और साथ ही साथ जो रोगी नहीं है उनके लिए भी ये बहुत लाभ दे रहा है।
हाँ देखिए, कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो आमतौर पर लोग नहीं जानते और उनका परिचय मैं नहीं कराया, जैसे गौन सियाह, सफ़ेद गौन मोरिंगा, और आने वाले वक्त में भी बहुत सारी चीज़ें मैं नई परिचित कराऊंगा, परिचय कराऊंगा।
जी बिल्कुल। जी जी। हम्म। जी। बिल्कुल। जी जी।
मैं बड़ी उससे हिंदी बोलता हूँ, जितनी भी आती है उसमें कोई गलती हो तो माफ़ी।
जी। नहीं नहीं।
तो आने वाले वक्त में भी मैं बहुत सारी नई चीज़ें जो आमतौर पर लोग यानी दवा वाले और हकीम भी नहीं जानते, लेकिन उन पर सबसे पहले रिसर्च होती है कि किस चीज़ के लिए कितना फ़ायदा करते हैं। जब हज़ारों लाखों लोग पर ये इनका अनुभव कर लेते हैं तो फिर पब्लिक कर देते हैं कि ये चीज़ अगर इतनी मिकदार में ली जाए तो लोगों को फ़ायदा हो सकता है। तो फिर क्योंकि मेरे साथ वीवर्स हैं, हिंदुस्तान के 80% लोग मेरे साथ जुड़े हुए हैं, तो वो फिर फ़ायदा उठाते हैं। फिर तो आप देखते ही हैं कि कितनी फीडबैक कॉल्स आती हैं, कितने लोगों को फ़ायदा होता है। लेकिन मैं बस एक ही बात से दुखी हूँ कि जब मैं कोई चीज़ बताता हूँ तो वो मार्केट में असली होती है, लेकिन जब मैं बताने लगता हूँ और लोग लेने लगते हैं तो फिर लोग नकली देना शुरू कर देते हैं।
तो बिल्कुल दर्शकों देखिए, इस चीज़ से तो आप लोगों को सावधान रहना होगा कि जो कीमती रॉ मटेरियल आप लोगों को हकीम साहब बताते हैं वो ना सिर्फ आप लोगों के किसी भी रोग को जड़ से ख़त्म कर सकते हैं, बल्कि आप लोग सोचने पर मजबूर हो जाते हैं क्या वाकई में ये मतलब ऐसा एक ट्रीटमेंट है कि हमें बड़े से बड़े रोग से निजात मिल सकती है। बिल्कुल दर्शकों यकीन मानिए, अपने अनुभव ही आप लोगों के साथ साझा करते हैं हकीम साहब। तो तुरंत आप लोग इन नंबर्स पर कॉल कर सकते हैं जो आपके सामने आपकी टीवी स्क्रीन पे हैं, अगर आप लोग लाइव हकीम साहब से बात करना चाहते हैं। इसी के साथ कुछ कॉलर जुड़ गए हैं, बात कर लेते हैं। सुनील जी हरियाणा से, स्वागत है आपका।
नमस्कार जी, मेरे सब मेरे मैडम दो सवाल हैं जी।
जी बोलिए।
एक तो मेरे जी डिस्क में प्रॉब्लम है सर जी, L L three L four L five है जी, वो चिपकी हुई है बता रहे हैं।
ठीक है।
अच्छा जी, दूसरा फिर एक मेरी मैडम के हैं वो बाल बाल झड़ते हैं, मुंह पर का काले काले धब्बे हैं जी।
हम्म।
जी मेरी उम्र चालीस साल है मैडम।
आपकी उम्र क्या है और वाइफ की?
और उसकी उसकी पैंतीस साल है मैडम।
ठीक है।
उसकी।
हाँ भाई देखिए, एक तो आपके लिए ऐसा वेस्टर्न टॉयलेट बहुत ज़रूरी है, नहीं है तो सबसे पहले वो लगवाएं, कुर्सी वाला शौचालय, नहीं तो आपको बार बार फ़ायदा होगा, बार बार वही हो जाएगा। ये कोई मामूली परेशानी नहीं है। हमारे जो कमर के डिस्क हैं ये तीन इम्प्रेस हैं आपके, तो आपको देसी टॉयलेट में नहीं जाना, विदेशी में जाना है अपनी ज़रूरत के लिए। ये दवा से भी ज़्यादा ज़रूरी हो सकता है आप बग़ैर दवा के ही ठीक हो जाए अगर ये घर में हो तो, आप यकीन करें। तो नहीं है तो लगवा लें। और देखिए दो गोंद बता रहा हूँ, एक आपकी पत्नी के लिए और एक आपके लिए। याद रखना कि आपके लिए गोंद स्याह है, अभी मैं जिसका जिक्र कर रहा था काला गोंद, ये असली लेना ज़रूरी है। आधा ग्राम सुबह, आधा ग्राम शाम लीजिए, सौ ग्राम भी मिल गया तो आपके रोग के लिए काफ़ी होना चाहिए, लेकिन फ़ायदा पाँच सात दिन के बाद शुरू करता है, ये याद रखना। ये कोई अंग्रेज़ी दवा नहीं कि खाया और दर्द गायब। आपको ज़रूरत पड़े दर्द हो तो अंग्रेज़ी दवा भी ले सकते हैं इसके साथ। ये रोग की जड़ पर काम करता है। आधा आधा ग्राम सुबह नाश्ते के बाद और रात को खाने के बाद लें। पंद्रह सोलह रुपये रोज़ का इलाज है, दुनिया का सस्ता इलाज। आधा ग्राम सुबह, आधा ग्राम शाम खाएं, लेकिन असली लेना ज़रूरी है। काला गोंद भी कहते हैं, गोंद स्याह भी कहते हैं। नकली भरा पड़ा है, नेट पर भी बहुत नकली डाल दिया है लोगों ने। असली की पहचान आपको होनी चाहिए। आधा आधा ग्राम खाना आपके लिए काफ़ी, अगर सौ ग्राम भी मिल जाता है तो। और आपकी पत्नी के लिए एक और गोंद आता है, वो भी असली लें। गोंद मोरिंगा सफ़ेद, इसमें भी लोगों ने नकली डाल रखा है नेट पे, लाल ये पीला सा ये सब दे रहे हैं और लोगों को फ़ायदा नहीं हो रहा। गोंद मोरिंगा सफ़ेद, ये बर्फ़ी जैसा रंग का होता है, इसका पाउडर बनाइए। एक ग्राम रोज़ाना पानी में मिला के, दूध में मिलाकर या नारियल पानी में मिला के दें। बालों के लिए और चेहरे के निशानों के लिए, छीपों के लिए, मुहासों के लिए, और जो बच्चे की हाइट नहीं बढ़ती, अंडर एज अगर वो लें, उनको भी फ़ायदा होना मुमकिन है।
जी, अगले कॉलर हैं बिजनौर से निशा जी, स्वागत है आपका।
अस्सलाम
जी वालेकुम अस्सलाम।
वालेकुम सलाम।
सर मेरे बेटे को मैंने मंगवाया था माजून आर केयर, तीन महीने हो गए।
हम्म।
सर आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आपको अल्लाह पाक उम्र दराज करें।
फ़ायदा हो गया बच्चे को?
दूसरी जी मेरे बेटे को बहुत फ़ायदा, बहुत। अब कभी कभार है जो कभी कभार जो उसे थोड़ा सा खांसी हो जाती है, थोड़ा सा दमा था बेटे का, बहुत फ़ायदा है बहुत।
जी बेटा, और कोई सवाल है आपका तो अभी कर लीजिए।
और मेरा सवाल ये है, मैंने भी सिया गोंद मंगवाया था, मुझे भी मैंने तभी मंगवाया, मुझे भी ढाई महीने हो गए, मेरा भी बहुत बहुत मुझे बहुत आराम है, बहुत आराम।
और तीसरा सवाल <laughs> तीसरा सवाल मेरा ये है सर,
बहुत धन्यवाद।
जी।
मेरा चेहरा जो है बहुत मुरझाया मुरझाया, स्किन बहुत बेकार हो रही है, थोड़ी सी नमी नमी झुर्री है, तो मेरे चेहरे पे शबाब और ग्लो लाने के लिए कोई अच्छा नुस्खा बताएं।
हम्म। ठीक है।
हम्म।
अरे ज़रूर बताएंगे। सबसे पहले तो आपने हमें खुश कर दिया, बच्चे को भी फ़ायदा, आपको भी फ़ायदा, और ये हमारा फ़ायदा कि आपकी दुआ हमें मिल गई। देखिए, बच्चे को अभी छोड़ना नहीं, अगर कभी-कभी होता है ये पाँच महीने लेना चाहिए, पाँच छः महीने, तो अभी उसको और देना, माजून आर केयर दे रहे हैं ना आप, और देना, ये दुनिया के अच्छे नुस्खों में से है। आपको गौनसिया जब तक पूरा दर्द ना हो चला जाए, वैसे तो जितना आपने हासिल किया होगा उसी में फ़ायदा मुमकिन है। और वेस्टर्न टॉयलेट ज़रूर लगवा लें ताकि दोबारा से ना हो। वो देसी टॉयलेट में बैठने से ये बार बार होता है, फिर आप मुझसे शिकायत मत करना। अब चेहरे के ग्लो, शबाब और सिलवटें और छीपें हो जाती हैं। अब मर्दों को तो कुछ नहीं, लेकिन औरतों को सबसे ज़्यादा लगाव अपने शबाब से होता है, मैं जानता हूँ। तो देखिए, गौन मोरिंगा सफ़ेद भी असली लें, गौन मोरिंगा सफ़ेद असली लेना है, असली मिल गया तो आपकी ये फ़ायदा भी मुमकिन है। एक ग्राम रोज़ाना नारियल पानी में मिलाकर, दूध में मिलाकर या पानी में मिलाकर, जैसे आपके हालात है, सबको फ़ायदा देता है। ये भगवान की ऐसी देन है जिसको असली मिल गया, उसके चेहरे पर शबाब। देखिए, बुढ़ा आदमी, मैं भी खाता हूँ कभी कभी, तो लोग मुझे बुढ़ा ही नहीं मानते। मैं बताता हूँ मैं साठ सिक्सटी प्लस हूँ, कोई यकीन ही नहीं करता, मैं क्या करूँ। बाल भी हैंगे मेरे, बालों के लिए बहुत अच्छा है, मेरे भी गिरने लगे थे बाल, मैंने तो नारियल पानी में मिला के ही खाया। बुढ़े आदमी के बाल जवानों से ज़्यादा है, मेरे सारे यार दोस्तों के सारे टकले हो गए। अब वो मानते नहीं मेरी बात, और आप मानिए, इसे इस्तेमाल करिए और फ़ायदा उठाइए। जो भी नुस्खे से आपको फ़ायदा हो पूरे सब में प्रचलित कर दीजिए, अपने दोस्तों में, रिश्तेदारों में, ससुराल में, मैके में, किसी को भी दर्द हो उसका रोग मुक्ति की जिम्मेदारी भी आपकी होती है। ये मेरा आपसे अनुरोध है।
पंजाब से हैं लता जी, स्वागत है आपका।
नमस्कार मैडम।
जी नमस्कार।
नमस्कार वीर जी।
आदाब जी, धन्यवाद।
हाँ, वीर जी हमने ना लहसुन वाला बनाया था जूस निकाल के,
हम्म,
उसमें लहसुन जो हम ग्राइंड करके पा सकते हैं और कितना पाएं?
ठीक है, ठीक है।
जी।
और कोई सवाल तो नहीं आपका?
हाँ जी है जी। अगर मैं संतरा और किन्नू खा लूं
हम्म,
हम्म।
तो मेरे को तंग करता है, यानी कि डकारें आने लगती हैं।
अच्छा,
जी।
हाँ जी।
हाँ, हज़म करता है संतरा और किन्नू और नींबू हज़म करता है। डकार अगर एक दो बार आ जाती है तो कोई बात नहीं है। इसका काम हाजमा है क्योंकि इसमें विटामिन सी है और बहुत ज़्यादा है तो फिर इलाज भी है इसका। अच्छा, ये जो लहसुन का लोग समझ नहीं पाते, लहसुन एक लीटर जूस निकालना है या लहसुन छील के उसको इतना बारीक पीस लें कि वो एक किलो के करीब हो, चाहे वो ग्राइंडर में पीसें या कुछ भी पीसें। आजकल तो सब घरों में ग्राइंडर है, तो उसको आप यूज़ कर सकते हैं। एक किलो का एक किलो ही आप अगर पीस दें तो फिर वो जूस निकालने की भी ज़रूरत नहीं, बारीक हो जाए बस, खूब बारीक के तरल पदार्थ सा हो जाए वो। और फिर इनको मिलाकर आप तीन तीन चम्मच दो तीन बार दिन में खाने के बाद लिया करें। दुनिया का अच्छे नुस्खों में कहलाता है ये, ये अरबी नुस्खा कहलाता है। अरब में जैतून का सिरका पैदा होता है, लेकिन यहाँ पर लोग इसको बनाते हैं तो कोई गन्ने का सिरका डाल देता है इसमें, कोई अंगूर का डाल देता है, कोई जामुन का डाल देता है, तो कोई सेब का डाल देता है। तो वो काम करें तो अधूरा करें, ये पूरा काम करता है अपना। आप कभी इसको बनाएं, आप बना ही रहें और इस्तेमाल करें तो आपको फ़ायदा होना मुमकिन है।
जी।